नमश्कार मैं हूं सुक्रत ईरोय चैटर जी और बोल्स काई में आप सभी का स्वागत है हम सब के साथ कभी न कभी ऐसा तो जरूर होता है कि जब हम वाश रूम में यूरीन डिस्चार्ज करने जाते हैं तो ये महसूस होता है कि आखिर ये गंदी और अजीब से बद्बू आ कहां से रही है ऐसे में बहुत सो लोगों को ये लग सकता है कि शायद ये वाश रूम से ही आ रही गंदी स्मेल है लेकिन एक्चुली वो बद्बू आपकी ही यूरीन से आ रही है वैसे तो पेशाब की अपनी एक गंद होती है लेकिन कईबार ऐसा होता है कि पेशाब से आने वाली गंद सामाने से जादा बद्बू दार होती है वैसे पेशाब की बद्बू सामाने कारणों से भी हो सकती है और इसमें जादा चिंता करने की बात नहीं है लेकिन कई बार किसी अंतर नहित बीमारी की वज़ा से भी पेशाब में से बदबू आने लगती है जिसका इलाज करवाना आपके लिए जरूरी हो सकता है बतादें कि पेशाब में मुख्य रूप से पानी होता है लेकिन किडनी के द्वारा जिन अपसिष्ट पदार्थों को पेशाब के जरीए शरीर से बाहर निकाला जाता है इसकी मात्रा और सगंता कितनी अधिक है इस पर भी निर्भर करता है कि पेशाब से आने वाली गंद कैसी होगी जिसी यूरीन में पानी जादा और अपसिष्ट पदार्थ कम होते हैं उसमें बेहद कम या फिर कोई भी गंद नहीं होती लेकिन अगर यूरीन बहुत अधिक गाड़ा हो जाए और उसमें पानी की मात्रा कम और अपसिष्ट पदार्थों की मात्रा जादा हो तो पेशाब में से तेज बदबू आने लगती है हाला कि पेशाब से आने वाली बदबू कई बार urine infection तो कभी dehydration का कारण भी हो सकती है अगर आप diabetic हैं तो ऐसे में आपके पेशाब से भी बदबू आ सकती है वहीं bladder में fistula की वज़से भी पेशाब में बदबू आती है तो वहीं bacterial, vaginosis, infection के कारण भी आपकी पेशाब से बदबू आ सकती है तो वहीं यौन रोग, maple, syrup, urine, disease या फिर pregnancy जैसे कई कारण हैं जिनकी वज़से आपके पेशाब से घंद आती है अगर आपके पेशाब से भी घंद जादा दिनों तक बरकरा रहे तो डॉक्टरी जाच की आपको जरूरत है उमीद करती हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले